वेरे गुद मॉर्णिंग एवरीवान वोप यौल मस्ट वी डूइंग ड्रेट आज हम लोग ना बहुत एक इंट्रस्टेंग और इंपोर्टन टॉपिक डिसकस करने वाले इन फाक्ट काफी स्टूडिंट्स का फीडिबेग भी आया था कि अगर आप इस टॉपिक पर एक छ को देखें थोड़ा time consuming होता है उसको प्लीज लास्ट के लिए रखें पहले आपके जो अधर को सब्सक्राइब करें तो अच्छा होगा कि पहले दूसरे को सफिशन को सफिशन टाइम दीचेगा और जब आप अपने दूसरे को पहले करेंगे तो प्लीज यूवब तो मेक शॉर कि आप अपनी स्पीड अच्छे से मेंटेन करेंगे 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 दूसरी बात जो हमारा टोटल इंपम को कोश्चन आख है तो वहाँ पर हमारे पास हमें पीनल अकाउंट दिया होता है सैसी का या फिर रिसेट्स इंपेइमेंट हैं तो आज मेंने क्या किया है आइव इसम एजस्मेंट पर देगा और मैंने उसको चॉपाइल किया अन्हाय वेड सम्टेंट अग्जिस्मेंट इवारे इक प्रौटन भी है और कॉंडी रिपीट भी कर रहा है ग्जामिनर बार बार उनको तो टो टोडेया आइवी साथ उसके मिलते जुलते दूसरे कंसेट्स भी डिसकस करूंगा जिससे की आपका रिविशन भी साथ-साथ होते यह जाएगा ठीक है शुरू करें फर्स एडजिस्मेंट क्या कहती है अच्छा फर्स एडजिस्मेंट बताने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बैक्ग्राउंड यह आर देटों मान लेते हैं कि हमें एक का सेसी का टोटल कालकुलेट करनी है नाम है आमेड कमिस्टर हमें एक और अख रा Tib Rainbow का इस ??? निंगा लिए इसके बारे में एक और इंफ उन्पार में में मेंनिटिक सी हमिए हमें partnership firm से कोई लेना देना नहीं उसकी इंटम भी नहीं निकालनी है पर सिर्फ एक information given है हमें कि अमित किसी partnership firm में partner भी है ठीक है मान लेते हैं कि उस partnership firm का नाम है A B C and Associates ठीक है ABC & Associates का नाम है और यहां से अब हम लोगों पता है कि ABC & Associates अगर इनको interest देती है remuneration देती है इंदा form of salary bonus commission तो भी understand कि वो अमित की PGP की income होती है because of section 28 you understand what is section 28 section 28 is a charging section वो कहते है कि अगर आप किसी partnership firm में partners है और वहां से आपको interest bonus commission अगरा मिलता है तो this is your PGP income तो लेट से अमित को यहां से कोई interest में ना ठीक है और इन्हों interest receive अपने PNL account में credit कर रहा हुए we are okay with it क्योंकि वो इनकी PGP की income होती है अगर वो interest receive क्या यह interest receive from partnership firm क्या IFO इसकी income मनती है ता answer is no section 28 इसको specifically cover करता है कि अगर यह आपको अपनी partnership firm से मिल रही है तो यह आपकी income PGP की income होती अच्छा मुझे बताईए अगर अमित एक active partner है या एक sleeping partner है एक पार्टनर भी है तो उनको इंट्रस्ट तो मिली सकता है ना हम जानते हैं कि firm remuneration वगएर अपने non-working partner को नहीं देती बट अगर sleeping partner हो तो उसको interest तो मिल सकता है और यह interest भी जितना partnership डीड में लिखा होते हम उतना ही दे सकते हैं up to maximum 12 percent per annum 12 percent per annum is the maximum limit यह भी हम जानते हैं चलिए इतना मुझे आपको background देना था first information discuss करने से पहले अब देखें फॉस्ट इहां लिखा हुए interest received represents the interest from partnership firm तो क्या हुआ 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 इंट्रसीव हुआ होगा और वो क्या represent कर रहा है कि इनको अपनी partnership firm से interest मिला है ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है that is our pgbp income where the assessi is a sleeping partner देखो examiner continues कर रहा है कि स्लीपिंग पार्टनर हम बोले कि कोई प्रॉब्लम नहीं है बॉस्ट इंट्रस्ट आपको मिल सकता है वेदर यू आर वर्किंग पार्टनर और और स्लीपिंग पार्टनर इंट्रस्ट रिसीव्ड अमांटिंग रुपीज टू लाक आपको जो इंट्रस्ट मिला है वो टू लाक रुपीज लिखा हुए इनोंने कि मुझे जो इंट्रस्ट मिला है बॉस्ट इस टू लाक रुपीज कोई प्रॉब्लम नहीं है आपने मुझे अभी तक कोई प्रॉ बस यहां पर एक गलती हो गई कि partnership firm ने इनको जो इंट्रस्ट दिया है that is 15% अब देखिए इतना partnership deed बोलती है और maximum 12% ही allowed होता है तो यह इंडेस्टांट से जो हम 12% ही allow करेंगे इसमें से 3% interest यहां पर नहीं आना चाहिए तो इसकी adjustment क्या होती है तो this is a common adjustment जो आपको देखने को मिल सकती है आपके exams में the upcoming examinations तो आप क्या करेंगे देखिए इंट्रस्ट रिसीव तो बिल्कुल साही है अगर इंट्रस्ट इंट्रस्ट होता यह होना चाहिए तो यहां से वह 3% हटा देंगे 12% बिल्कुल ठीक लिखा हुए 3% हटा देंगे तो सिंपल क्या करिए करिएगा तो लाग 15% के बराबर है इस पर इस तो अगर मैं क्या क्या करता हूं तो टू लाग डिवैड़ेड़ वे 15 इंटू 3 यह यहां पर नहीं लिखा होना चाहिए कितना था यह कि टू लाग डिवैड़ेड़ वे 15 इंटू 3 समझके न थी में हटा रखे वरहां 39,000 999.99 यानि कि 40,000 रुपीज आ रहा है तो इसको आप क्या करेंगे देखिए आप इंकम खटा रहे हैं आपका लेस हो चाहेगा क्योंकि आपकी इंकम कम हो रही है तो आपकी जब आप अज्यस्मेंट करेंगे तो लेस करेंगे इंट्रेस्ट सिंपल लिखेगा इंट्रेस्ट फ्रॉम फर्म इन एक्सेस ऑफ 12% ठीक है और इसको करके आप बता दीजेगा यह जो बाते हैं यहां पर क्यालकुलेशन आप दिखा सकते हैं तो 40,000 रुपीज आप लेस करेंगे एड़ बैक करेंगे लेस करेंगे लेस करेंगे आपकी इंकम की साइड है आपने यहां पर इंकम एक्स्ट्रा लिखे हुए तो इंकम जब अटाएंगे तो हमें प्रॉफिट्स कम हो जाएंगे तो यह सब्राक्ट होगा वाइब फर्स यह काम होगा फैबरिक से रिलेटेड उसने किसी को जॉब वरकर को चार्जिस दिए तो अलाउट हम किसी से जॉब वरक करा सकते हैं सेक्शन 37 में नॉर्मल इस सब बिजनेस एक्समेंस अलाउट होता जन्रल डिदक्शन अलाउट होता 37 में विदाउट डिदक्शन ऑफ टे पर यह चीज़ें मिल जाती है ठीक है मतलब इसके आने के चांसे एक्टी टू नाइटी पर सिदेंट है इस एजस्टमेंट के काफी बार देखा गया है कि हमने कुछ पेमेंट कर दिए तो आपको पता है अच्छा यह यहां पर कि यह नॉन रिसिदेंट था या आउटसाइ से जरुवी नहीं है सेक्षण 40 small a याद आगे आपको 40 small a कि अगर आपनी आउकसाइड इंडिया नॉन रिसिदेंट को जिसके ऊपर आपने टीडियस डिटक्ट करना था उसके ऊपर नहीं किया तो हंडेट परसेंट इसलाव करेंगे तो 30 परसेंट इसमें से डिसलाव हो ज 27,000 हम एड़ बैक करतेंगे क्योंकि हमारे असेसी ने जॉब चार्जिस पे किये हैं उसने अपने पीनल अकाउंट में 90,000 के एक्सपेंस दिखाए होगे होगे एक्सपेंस तो वैसे ठीक है जोब वर करके लिए सेक्षण 37 में अलाउड होता है इसके उपर आपको टीडियस करना चाहिए था और आपने नहीं किया तो इसमें से 30% यानि कि 27,000 एड़ बैक कर देंगे तो इसके उपर टीडियस डिड़क्ट होना चाहिए था तो आप इसमें से 30% करती चाहिए एक और छोटी बात और रहता देता हूं और फिर भी अगर पूछ ले तो गल्दी मत किये चाहिए तो हम यह मानते हैं कि इसको टीडियस डिड़क्ट करना चाहिए था और इसने नहीं किया तो अगर कभी-कभी कुश्चन ऐसा इंडिकेशन दे दे आपको कि यह एक इंडिवीजुल असे सी था उसने जॉब चार्जिस के पेमिंट की और अगर आपको कुश्चन ऐ इस इंडिकेशन दे देता है कि इनका लास्ट यर का टर्न ओवर वन करोड से कम ता या फिर अगर यह प्रोफेशन कर रहे हैं तो 50 रुपी से कम था आपको पता है कि अगर इंडिवीजुल का लास्ट यर का ठीकि प्रिविएस से पहले वाला प्रिसेटिंग प्रिविएस की बाते कर रहा हूं में अगर उनका टर्णूवर बिजनस का या प्रोफेशन था वन करोड या 50 लाग केस में कि उससे कम होता है तब लाइबल नहीं होता है तो इनकी सब्सक्राइब करने के लिए तो इनकी सब्सक्राइब कर दीजेगा अगर कुश्चन आपको ऐसी इंडिक नहीं भी किया तो भी चलेगा तो फिर हम 30 पसंट इसलाव नहीं करेंगे उस केस में बट यह बहुत रेर है कि अगर आप से पूछ सकता है बहुत कम चांद देंस के 10 अदर्वाइस आप सीधा 30 पसंट इसलाव करिएगा बट प्लीज वह बात याद रखेगा अगर यह इसके भी पे कर दिया तो भी कोई प्रॉप्लम नहीं है ठीक है बट 90 परसंट केसे में तो 30 परसंट इसलाव कर दिया सीधा कोई इंडिकेशन दे रहा तो मान लीजेगा कि हमें करना चाहिए ठीक है ठीक है दिस इन इंपोर्टन एडजस्मेंट थर्ड 25,000 पे टू क्रेडि करना है जब परखेज VO किया होगा तो आपने तो आपने पी अकउंट में लिखा होगा परचेजस 25,000 अमन लेते हैं कि आपने इसको किआलाउड कि रखेंगे हमाने और नहीं चाहते हैं पेडिए यह मैंन तेंटर पर ikhzinhoक्ति ago कि क्या हुआए हूँए इसकी हमनें टेन थाउजन से ज़्यादा कर दी है पेमेंट तो यह इसमें क्या करेंगे अगर तो सेक्शन का नमबर ही आदे तो कोट कर दीजिएगा फॉर्टी ए थ्री नहीं आदे तो कोई इस ओके ठीक है टेन थाउजन से ज्यादा की पूरा का पूरा 25,000 डिसलाउड हो जाएगा इन एक्सेज आप 10,000 होता है या पूरा डिसलाउड होता है ठीक है ओके फॉर्ट सब्सक्याइब कोई थे सोब सब्सक्राइब करेंद मेर के लिए अपने प्रस्टेर्मर कर देनर कर आया है अब कुछ तुरेंट्स को ऐसा लगेगा यह परसनल इक्सिएसक है आघर हम अपने प्रस्पेक्टिव क्स्टेमर्स पो सॉप्लायर्स को या किसी ओपने दिसनेस निचर से रिलेड़िड कोई एक्सपेंस कर रहे हैं हम इनको डिनर कर आ रहे हैं अपने इंप्लोई में तेम पर लिजा रहे हैं तो लोग अपना बिजनस प्रमोट करने के लिए अलग थरीके निकालते तो यह इस यहां पर कुछ students को लगेगा कि नहीं यह तो personal expenses को डिसलाव कर दिया जाए बिल्कुल मत करिएगा बिल्कुल सही लिखता हुए तो इसका आप अपनी computation में कुछ नहीं करेंगे ठीक कुछ भी नहीं करेंगे इसको खुड़ा सा रिस्पेक्ट दीचे आप examiner को इसके लिए सिंपल एक लाइन में से ज्यादा मत लिखना एक सिंपल नोट लिखना पड़ेगा इस अकाइंड और सेल्स प्रोमोशन एक्सपेंस अलावबल एक्सपेंसे कोई कुछ नहीं करना है ठीक है तो ऐसा भी आपको म स्टाफ को सालरी दी होगी हमने पीनल अकॉन में डेबिट कर रहा हुए जैसे कोई सेसी है तो इसने यहां पर सैलरी में इंप्लॉईर रेमिंडरेशन लिखा हुए या सैलरी लिखा हुए तो उसकी बात है हो रही है अब मुझे बताएं सैलरी पे करना अपने इंप्लॉई और रेमिंडरेशन दी है जिसमें कि 3 लाग रुपी इंटूडट है पेड टू असेसी ने अपनी वाइफ को दिया है मतलब रिलेटेट पार्टी को दिया है कि अगर हमने किसी रिलेटेट पार्टी को दिया है कुछ पैसा तो वह भी अलाउट होता है बट उसके उपर एक स और इसकी मार्केट विल्यू 2.5 लाग थी तो 50,000 डिसलाउट हो जाएगा इन एक्सेस ऑफ फेर मार्केट विल्यू डिसलाउट हो जाता है ठीक है ओक्यों इंप्लॉई रेमिंटरेशन इंक्लूटस अ सम उफ 3 लाग पेड तो असेसी वाइफ वाइफ वू इस वर्किंग इस वो हमारे यहां पर मैनेजर की तरह काम कर रहे थे शी डास नॉट हैव एनी टेक्निकल और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन और एक्स्पिरियंस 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 अग्यारा नहीं था अब देखें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और ट्रिकी एड्जेस्मेंट है यह थोड़ा समय इसको ट्रिकी भी बोलूँगा त्रिकी क्यों बोल रहा हूं भी आपको समझ में आ जाएगा अब देखो स्कूनेट्स को क्या लगेगा वो इसके पर 482 लगा रहे हैं लगा रहे हैं तो 482 अब मुझे बताएं कि इसकी जो मार्केट व बेजी पहरा रहा है वागा इसकी मार्केट वेल्यू भी 3 लाक है सबसे पहले इसके उपर 482 तो आएगा नहीं प्रोटी यह तू लगेगा नहीं क्योंकि यह आज पर मार्केट रेट ही है मार्केट वेल्यू से जादा करते तो 482 डिसलाव कर दे था वो एक्सेज अमाउं यहां पर कोई एकसे अमाउंट डिसलाव नहीं होगा ठीक है यहां पर प्रोविजन्स लग जाएंगे क्लब इंग इसलिए मैंने कहा थे ट्रिकी भी है त्रिकी इसलिए है क्योंकि स्कूलिंट्स को लगे गए फॉट्टी एटू यहां पर लगेगा नहीं छोड़ देंगे उ उनके स्पाउस को रिमेंडरेशन मिलती है बिना किसी टेक्निकल नॉलेज स्केल यह एक्स्पीरियंस के तो वह इंकम वापस इंडिविजल के हाथों में ही क्लब हो जाए है अब यह असेसी का खुद का बिजनस था उसका अगर उसका खुद का बिजनस है तो अगर सबस्ट छैसी की यहाँ पर आसेसी की वो अपनी वाइफ को प्तर रहा है थ्री लाग रूपी तो इसका मतलब यह you सब्सक्राइब करें कैसे कंप्यूट करें थ्री लाइक रुपी इंकम वाइफ की उसमें से आपको पता है देखें उनका बिजनस था उनकी पीजीवी इंकम तो आई रही होगी सालरी हेड और आ चाहेगा ठीके देख रहे हैं कि एक असेसी सर्फ बिजनस कर रहा है बट उसकी सालरी हेड भी और आ जाएगा यहां पर विकल्ड़ क्लबिंग प्रोवेशन तो दाट इस रीजन यह ट्र कि आपने तो अगर फिर मारकेट वेल्यू पर इंकम पहले तो उसके इंकम ने उसके हाथों में फिर बाद में उसको क्लबिंग करके लेकर आई है तो क्लबिंग कैसे करेंगे पहले उनकी सालरे इंकम मनाए वाइफ की सांद डलाक्षन दीजिए 2.5 लाक की इंकम और 2.5 ला यह वापस अपनी सेमें इंकम उती है तो अगर पी अनल अकाउंट में हमने किसी दूसरे एक्सपेंस लिखे हुए तो यहां से वह फटाया जाते हैं तो पीजी वीप्र एक्सपेंस नहीं है दूसरे में जाकर हम देखते हैं कि वहां का एक्सपेंस बनेगा नहीं बनेगा तो यह मिनिस्पल टेक्स हैं 10,000 रुपीस यह हाउस प्रॉपर्टी से रिलेटेड है ठीक है वहां पर लिखा है मिनिस्पल टेक्सपेंस ऑफ दा हाउस तो 10,000 तो सबसे पहले एड़ बैक कीजि और हमें पता है मिनिस्पल टेक्स हाउस फॉपर्टी की जब इंकम निकालेंगे तो जीए मिनिस्पल टेक्स भी माइनस होचाएंगे ठीक है तो इस इन ईजी बट इंपोर्टेंट फ्रिक्वेंटली रिपीट होती है ऐसी एडजस्मेंट ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉ अब देखेंगे बहुत सिंपल सी बात है किसी एससी का जब पी एनल अकाउंट हम देखते हैं डेविट साइड और एक्सपेंस साइड यह हमारी इंकम की साइड है यह हमारी एक्सपेंस की साइड मुझे बताइए अब ओपनिंग स्टॉक कहां पर आता है क्लास 12 के हमारा इंकम की साइड आएगा आगा साइड अब मुझे छोटी सी बात बताएज चैनल लेते हैं कि आप एड्जस्मेंट कर रहे हैं और फाइनली आप अपना एक्सपेंस साइड को इंक्रीज करते हैं अगर उप्रोफिट पर क्या असर पढ़त तर सिंपल है तर्सपेंस अ अगर आपके expenses increase हो रहे हैं तो इसका मतलब के profit काम होगा तो हम less करेंगे मैं चाहता हूं कि आप याद भी ना करें विसको मैं सिर्फ लॉजिक के लिए बता रहा हूं आपको इसको याद मत करने बैठ जाएगे है कि expenses increase हो रहे हैं तो less होता है नहीं सिंपल लॉजिक आपको समझाना अचाहा अब बिल्कुल इसका उल्टा अगर आप अपने ओपनिंग स्टॉक या फिर एक्स्पेंसे साइड और मैं इसको एक्सपेंसे साइड को कम करते हैं तो आपके प्रॉफिट फिर क्या सर पड़ता ह करते हैं तो अगर हम अपने expenses को कम करते हैं तो हमारे प्रॉफिट बढ़ जाएंगे इसका मतलब आपके adjustment करेंगे एड करेंगे ठीक है देखिए मुझे भी याद नहीं है कि कब एड करेंगे कब less करेंगे मैं लॉजिक लगा रहा है और मैं चाहता हूं कि आप भी ऐसी करें है और आप ऐसा करते ही होंगे अपनी स्टॉजिंग स्टॉप नहीं को आपको बढ़ाना है अगर आपकी income को आपको इंक्रीज करना तो क्या होगा सब्सक्राइब बहुत इसई है यह तो हमारी profit और बढ़ जाएंगे तो हम एड करेंगे और अगर हम अपनी income को कम करते हैं तो आपको पता है सब्सक्राइब तो बस इतना ध्यान में रखना होगा कि मेरी income के उपर मेरे expenses के उपर क्या अपर रख रहा है अब प्लीज बताइए अगर हमारा opening stock overvalued है जैसे कि मान लेते हैं कि हमने यहाँ पर होना चाहिए था हमारा opening stock वन लाक और गलती से हमने इसको लिख दिया चेंदाओ यहां से कम करेंगे तो मुझे बताइए आप अपने expense कम कर रहे हैं आप अपने expenses को कम कर रहे हैं क्या फरक पड़ेगा सर हमारे profits आरे बढ़ जाएंगे एग्री है प्रॉफिट बढ़ जाएंगे तो आप simple क्या कर दीजेगा यहां पर इस case में क्योंकि आप एक् इसके profit बढ़ दाएंगे उसी तरीके से अब मुझे आप तो आप भी मुझे बता देंगे closing stock बताईए अगर मान लेते closing stock मैंने यहां पर टू लाक 20,000 लिख्था हुआ है यह मैंने गल्दी से 220 लिख दिया है इसकी वेल्यू लेट से टू लाक रुपीज होनी चाहिए थी यानि कि 20,000 से अगर ओवर वेल्यूड है आप इसको ठीक करेंगे क्या करेंगे आप अपने credit side को कम करेंगे इसको टू लाक के उपर लेकर आएंगे 220 से टू लाक के उपर लेस करेंगे आप क्लूजिंग स्टॉक आपका ओर्वेल्यू था हूँ आपने ठीक कर दिया तो बिल्कुल सिंपल रहता है तो एड और लेस्ट में बिल्कुल भी आपनों कन्फूशन नहीं करना है आपने आपको स्रफ यह देखिए कि मेरे expensive side पर क्या असर पड़ रहा है यह देखे मेरे income side पर क्या सकते हैं तो देख सकते हैं अब आप adjustment देख लीचे 7th पॉइंट यह कहता है अगर आप expensive side को कम करेंगे तो आपका profit बढ़ जाएंगे एड कर दीचेगा ठीक है इसी तरीके से closing stock आपका overvalued है ज्यादा है कम करेंगे उसको अगर कम करेंगे आपनी income की side कम कर रहा है salary to staff throughout the year and this has not been recorded in the books of accounts अब देखिए हमने 9000 पर मन्त की salary पे किये किसी को 9000 into 12 कितना था है 1,8000 रुपीज तो हमने 1,8000 की salary हमने अपने employee को पे की है और उसको हमने किताबों में record नहीं किया है इसको कैसे treat खरेंगे अब देखिए यहां पर ना दो point of view है इंसिट्यूट दो नहीं point of view को सही मानता है first point of view क्या है वो कहते है कि अगर आपके यह expenses आपने रिकॉर्ट नहीं किया है तो हम यह मानेंगे कि शायद यह opinion one first view यह कहते है कि मानेंगे कि आपका हमने यह expense देखा assessing officer ने आपके expense देखा और आपसे पूचा कि expense क्या है और लेट से आप इसको explain नहीं कर पाए आप इसको अगर explain नहीं कर पाए तो इसको हम unexplained expenditure का treatment देंगे हम मानेंगे कि unexplained expenditure है और यह आपकी income बन जाती है यादे ना आपको 68 की series करते है unexplained cash credit unexplained investment unexplained money unexplained expenditure तो यह unexplained expenditure की तरह rate होगा और आपका यह 1,08,000 हम आपकी income बना देंगे जिसके उपर आपको पता है special rate of text 60% plus 25% सर्चार 60 का 25% यानि कि फिर उजाद के 75 प्लस इसके उपर 4% से 78 परसेंट टेक्स तो फर्स point of view है तो institute यह point of view भी लेता है कि अगर आपने कोई expense record नहीं किया हुआ तो it is assumed कि वो unexplained expenditure था तो यह आपकी income बन जाएगी इससे कोई deduction भी नहीं मिल दिया और सिधा 60% प्लस उसके उपर सर्चार प्लस है 78 परसेंट का जाके आपको टेक्स देना परता है दूसरा view यह कहता है कि मान लेते हैं कि असेसी ने explain कर दिया इसको कि वो उसके expenditure था वो उसने रिकॉर्ड नहीं कर पाया कोई गल्दी होगे और होगे हां बट यह मैंने अपने इंप्लॉई को पेई की हैं यह explain एकर expenditure है तो फिर यह unexplained तो नहीं है फिर तो explained हो गया तो उस case में यह आपका अलावेबल expense है तो उस case में आप इसको salary payment करना section 37 में allowed होता है तो यह allowable expense मानते हुए आप इसको less subtract कर सकते है अलावेबल expense देखिए बहुत जदा extreme treatment है दोनों के लिए और दोनों point of view सही है अगर आप इसको unexplained expenses मानना चाहेंगे तो आप इसको प्लीज इंकम मनाईएगा और chargeable at a special rate of tax 60 plus surcharge 25 60 60 के ऊपर 25 जिससे होके वह आ जाता है 75 टोटल और उसके ओपर 4% 78% या फिर second point of view है कि इसको आप एक allowable expense माने यह मानते हुए कि उसने हमें satisfactory explanation दे लिए इसके बारे में तो इसको allow करेगा उस case में यह less हो जाएगा सब्ट्राक्ट हो जाएगा allowable reduction होगी institute दोनों point of view मानता है जो आपको अच्छा लगे वह आप तीच वहीगा मैं generally institute के first point of view से जाना चाहता हूं ठीक है अगर आप उससे पूछेंगे सर कौन से point of view माने तो first मानिएगा देखे जो भी institute first view लेता है वो जाधा strong होते है तो आप first मानिएगा इसको unexplained expenditure की तरह इसको income बना दी चाहिएगा ठीक है next step bank term loan interest actually paid up to 31st March 2024 was 20,000 and the balance was paid in October 2024 तो लेट से अगर due date अब इसके उपर एक हमने interest bank loan bank loan का interest देना था बट हमने due date तक कुछ amount दे दिया और कुछ amount हमने नहीं दिया तब डिपेंड करता है कि हमारे due date क्या थी let's say अगर हमारे due date 31st July 2024 थी अच्छा में section कौन से बात ही कर रहा हूं इसके उपर section 43B लगता है 43B करता है कि certain expenses are allowed only on actual payment जिसमें से एक है bank interest अगर आपने यहां पर लिखा हुआ है कि आपने इंट्रस्ट पर लिखा हुआ है कि आपने इंट्रस्ट एक expense किया 1 lakh rupees का और आपकी information में यह लिखा हुआ है कि 20,000 तो आपकी due date तक पे हो गया due date of ROI और बाकी का balance due date के बात पे हुआ है तो उस case में हम सर्फ इसमें से 20,000 तो allow कर सकते हैं 80,000 को add back कर दीचेगा और अगर आप section code करना चाहें तो कर सकते हैं 43B इंट्रस्ट जितना due date तक पही हुआ उतने लाउड होता है जितना due date तक नहीं पही हुआ वो डिस वो डिसलाव हो जाएगा नेक्स्ट लास्ट है miscellaneous expenses include 10,000 contributed to prime minister relief fund सबसे पहले हमारे miscellaneous expenses अब क्या किया होगा असेसी ने अपने penal account में यहां पर लिखा होगा अब miscellaneous expenses miscellaneous expenses और इसमें कितना था 10,000 इसमें कुछ include होगा मान लेते हैं कि मिसलेने इस इक्सपेंस टू लाक्त थे हमें पता है अलाव होते हैं पीजीवीड के नॉर्मल एक्सपेंस माना जाता है अगर कुछ भी नहीं दिया होगा सेक्शन 37 इसको अलाव कर देगा पर यहां पर लिखा हुआ है कि इसके अंदर 10,000 रुपीज इंक्लूड थे जो हमने प्राइम मिस्टर नाशनल रिलीफ फंड में कॉंट्रिब्यूट करा है सबसे पहले अगर आपने प्राइम नाशनल रिलीफ फंड में कॉंट्रिब्यू करेगा तो एटी जी नहीं मिलता ठीक है आपको पता है चाप्टर 6 से कि बहुत कम डिदक्शन मती है डिफॉल्ट टेक्स रिजीम में 80 CCD2 80 CCH2 और 80 डबल जडबल करेक्ट एटी जी नहीं मिलेगा तो अगर असेसी ऑफशनल टेक्स रिजीम फॉलो करेगा देखो एक बात तो कॉमन है कि 10,000 हमारा बिजनेस एक्समेंस नहीं है डोली रिजीम में एडवाग होगा बाट डिफॉल्ट रिजीम में 80 G की डिदक्शन नहीं मिलेगी हां ऑप्शन रिजीम में 80 G की डिदक्शन मिल रहे है तो इस आपके साथ डिसकस करनी थी और यह फ्रिक्वेंटली र करेक्शन आपके कमेंट्स आ रहे हैं आपको यह वीडियोस कैसी लग रहे हैं विक्स यॉर कमेंट्स रियली मूटिएट्स वी कि जब आप कम्यूनिकेट करते हैं तो मुझे बता चलता है कि मेरे स्टूटेंट्स को इतन से ठीक लग रहे हैं यूसपूल लग रहे हैं उनका संसेप्स रिवाइज हो पा रहे हैं या नहीं हो पा रहे हैं चलिए फिर आब हमने निक्स्ट लेक्च्चर में मिलते हैं तो फटक लिए थांक्यू सो मच बाइन टेक्ट के